रहे हैं कि कोई कुछ ऐसा कुछ हो नहीं रहा है, लेकिन आप लोग इसका मजा जरूर ले रहे हैं। अब जो बयान आ रहे हैं इस वक्त वहां पर एक मंथन जरूर है और अलग अलग हलकों में वो मंथन है, और उसी उसी के चलते यूपी में एक अलग मंथन है, असम में एक अलग मंथन है, वहां बंगाल में अलग मंथन हो रहा है, और उसी वजह से ऐसे सियासी बयान आ रहे हैं। केशव प्रसाद मौर्य दिल्ली चले जाते हैं, फिर भूपेंद्र चौधरी मिलते हैं प्रधानमंत्री से, लेकिन इन सब के बीच आप अपने लिए क्या हासिल देख रहे हैं भाई अजीज खान साहब?
देखिए सुचरिता जी, आप कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी जो है वो चुटकी ले रही है, समाजवादी पार्टी मुद्दे को उछाल रही है।
हम्म।
भाई समाजवादी पार्टी कुछ नहीं कर रही है। ये जो भी कुछ देख रहे हैं पिछले 10-15 दिन से, जिस तरीके से वहां पोह की स्थिति है कि साहब कोई दिल्ली जा रहा है, कोई लखनऊ में अलग जगह जा रहा है, अलग-अलग तरीके से मीटिंग हो रही है, मतलब ये कोई विपक्ष करा रहा है क्या?
हम्म।
ये जो अंतरकलह है वो अंतरकलह तो सार्वजनिक तौर पे दिख रहा है, और वो अंतरकलह कुछ ऐसा है कि आप देखिए कहीं कोई अब, आ, पूर्व कैबिनेट मंत्री का बयान आ रहा है और क्या-क्या बयान आ रहा है सार्वजनिक पटल पे आप देख रहे हैं, इनके अपने विधायक क्या-क्या बयान दे रहे हैं। तो तमाम तरीके की जो स्थितियां हैं ये विपक्ष ने नहीं पैदा किया है। विपक्ष तो संयम मार के बैठा हुआ है, वो सिर्फ देख रहा है कि आज जो अधिकारी है वो पैरेलल एक सरकार एक चल रही है और, और अधिकारियों का एक गुट एक चल रहा है। सरकार का नकेल, सरकार का इकबाल अधिकारियों पर से खत्म हो गया है। आज जो स्थिति उत्तर प्रदेश की है वो मेरे ख्याल से शायद जब से ये मुल्क आजाद हुआ शायद ऐसा नहीं था। ये मैं नहीं कह रहा हूं, इनके अपने कैबिनेट मंत्री, विधायक, कार्यकर्ता, समर्थक, ये बीजेपी के लोग कह रहे हैं, ये, ये विपक्ष नहीं कह रहा है।
हाँ।
और अगर विपक्ष कह भी रहा हो तो क्या वजह है आप खुद समझिए, क्योंकि इसमें जनता पिस रही है। आज जनता का काम नहीं हो रहा है, क्योंकि अधिकारी पर से जो अंकुश है वो बीजेपी का खत्म हो गया, समाजवाद सरकार का खत्म हो गया, सरकार का इकबाल खत्म है। आज जनता त्रस्त है। ये विपक्ष को चिंता है इस बात का कि आप सरकार चला रहे हैं लेकिन सरकार चल नहीं रही है, सरकार सिर्फ कहीं ना कहीं रेंग रही है, क्योंकि वो आज बैसाखी के बाहर है। क्यों? वजह साफ है, अपने साथ नहीं है, क्योंकि आपस में अंतर कलह है, क्योंकि स्थितियां स्पष्ट नहीं है। तो आप विपक्ष के ऊपर आरोप लगा रहे हैं साहब विपक्ष चुटकी ले रहा, विपक्ष चुटकी नहीं ले रहा है, विपक्ष मजाक नहीं उड़ा रहा। विपक्ष चाहता है कि अगर आपको सत्ता की जिम्मेदारी दी गई है तो जनता के हित में फैसले करिए, जनता का काम करिए, और जनता से ऊपर न सरकार है और न संगठन है।
हाँ।
बात तमाम तरीके की बातें निकल के आ रही हैं, सब संगठन बड़ा है तो सरकार छोटा है।
नहीं नहीं, ये तो बड़ी, ये तो बढ़िया बात है, ये तो आपकी बात बढ़िया है। सरकार पर वही तो वो कर रहे हैं, अगर मुद्दों की बात कर रहे हैं तो उन मुद्दों से कुछ लोग तो छिटक रहे हैं ना। मैं वापस अगर आऊं हिमंता बिस्वा शर्मा के बयान पर, अगर वो मुद्दे की बात कर रहे हैं, इस मुद्दे को बार बार इग्नोर क्यों करती हैं सियासी पार्टियां, मुझे नहीं समझ आता। लेकिन इस पर चर्चा हमेशा होती है। जैसा मैंने कहा कि आम घरों में विष्णु शंकर जैन जी, ये घरों में चर्चाएं होती है और बहुत से लोग इसे नकारते भी हैं। यहाँ पर विजय त्रिवेदी जी बैठे हुए हैं। विजय त्रिवेदी जी, आप, मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि बहुत से लोग ये मानते हैं कि पॉसिबिलिटी नहीं है भाई कि आने वाले कुछ समय में हिंदू एक अल्पसंख्यक बन जाए, लेकिन ये चर्चाएं होती हैं और इसीलिए अगर हिमंता बिस्वा शर्मा इस, इसके बारे में बात कर रहे हैं तो वो एक अपने हिंदू वोटर से कनेक्ट कर रहे हैं। लेकिन क्या इसे सिर्फ एक सियासी मंशा माना जाए? विजय त्रिवेदी जी, ये क्या सिर्फ एक सियासी मंशा है?
देखिए सुचरिता जी, आपकी बात से सहमत हूं मैं कि बहुत सारी जगह पर लोग चर्चा कर रहे हैं, लेकिन सार्वजनिक जो पदों पर बैठे हुए लोग हैं, मुख्यमंत्री के पद पर बैठे हुए हैं हिमंता जी या शुभेंदु जी जैसे लोग हैं जो पार्टी के बड़े पदाधिकारी हैं, वो जब ये चर्चा करते हैं तो इस बात की चिंता होती है और होनी चाहिए।
हाँ। हाँ।
गिरिराज सिंह जी भी चर्चा कर रहे हैं इस बात की, है ना।
हाँ।
और आप ये समझिए कि ये कारण क्यों हुई चर्चा शुरू, क्योंकि इस बार 2024 में भारतीय जनता पार्टी जो उसका उम्मीद थी उससे नीचे आई।
आ रही हूँ विष्णु जी।
मैं इसको हारना नहीं कहता, लेकिन वो उम्मीद से नीचे आए। 2014 में भी आपको तो मुसलमानों ने वोट नहीं दिया था, लेकिन आपके पास दो सौ बयासी सीट आ गई थी तो आपने कुछ नहीं कहा, तब सबका साथ सबका विकास करते रहे। 2019 में 303 सीट आ गई, तब भी मुसलमानों ने वोट नहीं दिया आपको, तो फिर क्यों नहीं बोला आपने? अब आज 2024 में आप हार गए तो आप, या कम हो गई सीटें, तो आप उस पर उसका सारा जिम्मेदारी मुसलमानों पर डाल रहे हैं। और आप डेमोक्रेटिक सिस्टम को समझिए हिंदुस्तान की, क्या हिंदुस्तान के डेमोक्रेटिक सिस्टम में यह है कि जिसको वोट, जो वोट देगा उसे ही, अभी तक तो आप ये दावा कर रहे थे कि आपने वोट नहीं दिया तब भी हमने विकास आपको दिया, उज्ज्वला योजना दी, पीएम आवास योजना दी, सब कुछ दिया।
हाँ।
अब इसको दूसरे तरीके से देखिए, भारतीय जनता पार्टी को कितना वोट मिला है? 36% वोट मिला है पूरे देश भर में, ठीक है।
हाँ।
उसमें 14% मुसलमान भी जोड़ लीजिए तो 50% हो गए जो मुसलमानों ने नहीं दिया। उसके बाद भी 50% हिंदू हैं जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं दिया। बंद कर दीजिए उनकी योजनाएं। अयोध्या में पासी, अयोध्या सीट जो राम जन्मभूमि के लिए सबसे महत्वपूर्ण मानी जा रही थी पूरे बीजेपी के एजेंडा पर, वहां पे अवधेश प्रसाद जीत गए पासी समाज की वजह से, ऐसा माना जाता है। पासी समाज के 4 लाख वोट मिल गए, तो सरकार बंद कर रही है योजना पासी समाज के खिलाफ। तो ये कौन से डेमोक्रेटिक सिस्टम पर आप काम कर रहे हैं?
आपका ये सवाल मैं एक बार विष्णु जी के पास लेके जाती हूँ। विष्णु जी, विष्णु जी, हाँ।
और फिर मैं बार बार कहता हूं, मुझे प्रधानमंत्री पर प्रधानमंत्री पर भरोसा करता हूं मैं। प्रधानमंत्री कहते हैं सबका साथ सबका विकास, और शुभेंदु अधिकारी और हेमंत बिस्वा शर्मा तो जिंदगी भर माइनॉरिटी अपीजमेंट की पॉलिटिक्स करते रहे हैं सर। अभी अभी तो इधर आए हैं।
नहीं तो आप ये कह रहे हैं कि ये डेंट कर सकता है बीजेपी को, इस तरह के बयान फर्दर डेंट कर सकते हैं, क्योंकि इस, इसकी एक सोच ये होगी कि भाई ये वाले इस तरह डेंट करेंगे।
मुझे लगता है कि डेंट करेगा।
विष्णु जी आपसे पूछ रही हूं, जो शुभेंदु अधिकारी बोल रहे हैं, क्या आप उसमें आप आपकी सोच वो है कि जो जो हमारे साथ हम उसके साथ वाली सोच पर आगे बढ़ने की जरूरत है?
सुचरिता जी, मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं।
हाँ।
अभी यहाँ पे विजय त्रिवेदी जी ने एक बात कही और मैं इनका काफी रिस्पेक्ट करता हूं, पर ये बताइए जरा, चुन के आने के बाद किस सांसद ने ये कहा पार्लियामेंट के पटल पे कि सेंगोल जो है उसको हम हटा देंगे? यहाँ पे सवाल जिस परिप्रेक्ष्य में देखा जा रहा है उस परिप्रेक्ष्य से काफी आगे है सर। ये एक नेशनल security का इशू है। और प्लीज जरा मैं आप सबसे निवेदन करूंगा, एक रिपोर्ट पेश की थी Governor ऑफ आसाम ने, लेफ्टिनेंट जनरल एस के सिन्हा ने 8 नवंबर 1998 को, और उस रिपोर्ट में यह कहा था कि जो इन्फ्लक्स हो रहा है, इलीगल इन्फ्लक्स हो रहा है बांग्लादेश से आसाम में, इसके बहुत ही भयावह कॉन्सिक्वेंस होंगे, नेशनल security का इशू है। और अगर वो दिन दूर नहीं है जब आसामीज पीपल माइनॉरिटी में रिड्यूस हो जाएंगे। आप इसको पॉलिटिकल एंगल से देख रहे हैं, एक मिनट पॉलिटिकल एंगल छोड़ दीजिए।
हाँ।
अभी इलाहाबाद हाईकोर्ट ने क्या कहा है कि वो दिन दूर नहीं है जब यहां इस देश की मेजोरिटी माइनॉरिटी बन जाएगी। तो ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट इशू है और मैं यही बात आपके सामने आज हाईलाइट करना चाहता हूं। मैं आपका धन्यवाद देना चाहता हूं कि आज इस बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू पे आपने डिबेट रखी है और जिस तरह से जनसंख्या का अनुपात बिगड़ रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है, ये एक नेशनल security का इशू है और एक सुनियोजित साजिश के तहत मैं कहना चाहता हूं, कॉन्स्पिरेसी के तहत इस तरह से जनसंख्या का अनुपात बदला जा रहा है कि यहां पे आप लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन खड़ी कर सके। और ये हम लोगों का हक है इस देश के नागरिक होने के नाते कि उसके ऊपर हम चर्चा कर सके, उसके ऊपर सवाल उठा सके।
नहीं, साजिश किसकी?
आप इलेक्टोरल प्रोसेस को फॉलो करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर अगर आप धर्म और जाति के आधार पर वोट मांग के इलेक्शन में आना चाहते हैं, धर्म और जाति के आधार पे रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के सेक्शन 123(3 का वायलेशन करते हुए, सुप्रीम कोर्ट के अभिराम सिंह के जजमेंट का वायलेशन करते हुए, उसके खिलाफ विरोध है।
साजिश किसकी जी? साजिश किसकी? हाँ।
और मैं एक बात और कहना चाहता हूं सुचरिता जी, ये देश तब तक सेकुलर है जब तक यहाँ पे हिंदू मेजोरिटी में है। मुझे कोई भी आप पूरे वर्ल्ड में देश बताइए जहां पे मुस्लिम मेजोरिटी में और वो देश सेकुलर है।